Gyan the treasure में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि आमरस के बारे में कि आज जो आमरस हम रोड पे पी रहे हैं, जो 5 या 10 रुपए मिल जाता है, वो हमें कितना नुकसान करता है। तो आपको सावधान हो जाने की जरूरत है। गर्मी के मौसम में आम के जूस की दुकानें सज जाती है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि अभी बाजार में देसी आम पहुंचे भी नहीं है, लेकिन जगह जगह आमरस की दुकानें लग चुकी हैं और वो आमरस भी कितने मिल जाती है, 5 या 10 रुपए में। सस्ते दाम में स्वादयुक्त आमरस पीने की ललक लोगों को इनकी ओर खींचती है। इसी के चलते वडोदरा में भी खाद्य विभाग ने आमरस के ठेलों पर, बहुत सारी दुकानों पर तवातोड़ छापेमारी की थी। जांच में पता चला था कि 80% जगह मिलावट वाले जूस थे, यानी कि केमिकल और सैक्रीन मिला हुआ। इसके चलते विभाग के अधिकारियों ने 1000 किलो से अधिक आमरस नष्ट किए थे। अभी कैसे तैयार किया जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। रस बनाने में सक्रीन व केमिकल एथेंस का उपयोग किया जाता है, जबकि खाद्य नियम के अनुसार, खाद्य में जो नियम है उसके अनुसार सक्रीन का उपयोग शक्कर के स्थान पर नहीं किया जा सकता है। विक्रेता रस बनाने के दौरान जूसर में आम के कुछ कटे टुकड़े, बर्फ, सक्रीन व केमिकल एथेंस डालकर उसे देर तक घुमाते हैं। कुछ देर बाद यह रस पीले रंग लिए आमरस जैसा दिखने लगता है। इसके जो नुकसान है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपके लिए वो जानना बहुत जरूरी है। सस्ता आमरस तैयार करने के लिए उसमें रंग, एसेंस, अरारोट व अन्य पदार्थ मिलाए जा रहे हैं। इसके सेवन से किडनी, लीवर पर घातक असर हो सकता है। डॉक्टर के मुताबिक यह कैंसर जैसे खतरनाक रोग का भी कारण बन सकता है। साथ ही एलर्जी व स्वास्थ्य संबंधी अन्य परेशानियां भी खड़ी हो सकती है। तो रोड पे जो 5-10 रुपए में जो आमरस मिलता है, आप उसे अवॉइड कीजिए पीना। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।